तो चलिए आज बनाते हैं आंवला से एक और नई रेसिपी। इससे पहले मैंने दो रेसिपी बनाई है और मेरे यूट्यूब चैनल पे उसे मैंने अपलोड किया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ जाके देख सकते हो। तो आज हम बनाने वाले हैं आंवला से amla candy. इससे पहले मैंने Instant Amla candy की रेसिपी शेयर की थी, लेकिन आज हम थोड़ी लॉन्ग प्रोसेस वाली amla candy बनाने वाले हैं। तो amla candy बनाने के लिए हमें सबसे पहले आंवला को स्टीम करना है। तो मेरे पास स्टीमर तो है, लेकिन मैंने जो पहले रेसिपी बनाई थी उसमें मैंने स्टीमर से स्टीम किया था, लेकिन आज मैं ये दूसरे मेथड से बना रही हूँ ताकि जिसके पास स्टीमर ना हो वो भी अच्छे से उसे स्टीम कर सके। तो यहाँ पे मैंने बड़ा सा पतीला ले लिया है और एक थाली लेके उसके ऊपर एक दुपट्टा बाँध लिया है। और अब मैंने ले लिया है एक बड़ा सा बाउल और एक स्टैंड। तो यहाँ पे मैं लेके आ गई हूँ आंवला। तो यहाँ पे मेरे पास तकरीबन दो किलो आंवला है। मैं यहाँ पे दो रेसिपी की प्रिपरेशन साथ में कर रही हूँ, इसीलिए मैंने बड़ा सा बाउल लिया है और दो किलो आंवला एक साथ ही स्टीम कर लेंगे और उससे अलग अलग रेसिपीज़ बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने स्टैंड रख दिया है पतीली में और इसके अंदर पानी डाल दिया है। पानी बहुत नहीं डालेंगे, तीन से चार ग्लास जितना पानी डालेंगे। और अब ये जो मैंने बाउल लिया था वो रख देंगे इसके ऊपर और इस बाउल के अंदर सारे आंवले रख देंगे। यहाँ पे मैंने आंवलों को पहले से ही धो के अच्छे से क्लीन कर लिया है और उसे ड्राई कर लिया है। और ये देखिए सारे आंवलों को मैंने इसके अंदर रख दिया है और अब इसके ऊपर लगा दिया है ढक्कन और अब गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और हाई फ्लेम पे इसे 10 से 15 मिनट हम स्टीम होने देंगे। 10 से 15 मिनट में हमारे सारे आंवले अच्छे से स्टीम होके रेडी हो जाएँगे। तो ये देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। ढक्कन को हम तुरंत नहीं हटाएँगे, पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाएँगे। और ये देखिए हमारे सारे आंवले अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अब मैंने ले ली है बड़ी सी थाली और ये जो आंवले हैं उसके सीड्स निकाल लेंगे। आंवले अभी भी बहुत ही गर्म है तो ज़रा ध्यान से काम करना होगा। तो यहाँ पे मैंने सीड्स निकालना स्टार्ट कर दिया है। आंवलों को बीच में से थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो इसके सीड्स इजीली निकल जाएँगे और ये जो आंवले हैं उसके पीसेस भी अच्छे से हो जाएँगे। यहाँ पे आंवले एकदम परफेक्ट स्टीम हुए हैं, ज़्यादा भी नहीं हुए और कम भी नहीं हुए हैं। तो आप देख सकते हो कि मैं किस तरह इसे निकाल रही हूँ। तो बहुत ही ईजीली ये हमारा काम हो जाएगा। तो आप भी जब भी ये रेसिपी ट्राई करें तो इसी तरह स्टीम करिएगा। तो ये देखिए सारे आंवलों के सीड्स मैंने निकाल लिए हैं और जो एक किलो आंवला था वो मैंने बचा लिया है, उसे मैं दूसरी रेसिपी में यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कांच का बाउल। यहाँ पे हमें कांच का या फिर प्लास्टिक का बाउल चाहिए, स्टील या फिर पीतल का, तांबा का, और कोई मटेरियल का बाउल नहीं चलेगा। तो हमें कांच या फिर प्लास्टिक का बाउल चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास कांच का बाउल एक ही था और उसका जो साइज़ है वो थोड़ा छोटा पड़ गया, तो मैंने प्लास्टिक का बाउल ले लिया और आंवले दोनों में आधे आधे कर लिए। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी यहाँ पे मैंने दो कप ली है, एक कप मैंने कांच के बाउल में डाली है और एक कप मैंने प्लास्टिक के बाउल में डाली है। वज़न में नापे तो ये तकरीबन 400 से 500 ग्राम चीनी होगी। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये जो चीनी है ये पूरी अच्छे से आंवलों पे कोट हो जानी चाहिए। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मैंने जो यहाँ पे मेज़रमेंट दिया है, इस मेज़रमेंट से अगर आप कैंडी बनाओगे तो आपकी कैंडी एकदम मार्केट जैसी बनेगी। और अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे नींबू का रस। नींबू का रस ऐड करने से आंवलों का जो कलर है वो एज इट इज़ रहेगा, बहुत ही काला नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने दोनों बाउल में एक एक चम्मच जितना नींबू का रस डाला है और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इन दोनों बाउल के ऊपर हम एक कपड़ा बाँध लेंगे। कपड़ा बहुत ही मोटा नहीं होना चाहिए, पतला सा कपड़ा हमें लेना है और उसे इसके ऊपर इस तरह बाँध लेना है। हमें इसे चार पाँच दिनों तक इसी तरह रखना है। इसे चार पाँच दिनों तक हमें धूप खिलानी है। तो इसके ऊपर कपड़ा बाँध के रखेंगे तो इसके अंदर धूल मिट्टी या फिर कोई भी कीड़ा मकोड़ा नहीं जा पाएगा। अगर आपके घर पे धूप नहीं आ रही है तो आप इसे इसी तरह छाँव में भी रख सकते हो, लेकिन अगर धूप आ रही है तो धूप में ज़रूर रखना। तो चलिए दोनों को मैंने बाँध के रेडी कर लिया है और अब इसे रख देते हैं बाहर धूप में। मेरे घर में भी ज़्यादा धूप नहीं आती है, सुबह सुबह दो तीन घंटा ही धूप आती है, तो मैं सुबह सुबह इसे रखती हूँ धूप में और फिर जब धूप चली जाती है तो मैं इसे घर में ले लेती हूँ। तो इस तरह चार से पाँच दिनों तक हमें इसे रखना है और दिन में एक बार इसे खोल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये दूसरा दिन है और आप देख सकते हो कि चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसे इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेना है और ऊपर से दबा देना है ताकि सारे आंवले चीनी के पानी में अच्छे से डूब जाएं। तो ये देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है और फिर से उसे मैंने रख दिया है धूप में। तो इस तरह चार से पाँच दिनों तक करने से जो आंवले हैं उसके अंदर चीनी का जो पानी है वो अच्छे से सोख हो जाएगा और जो हमारे आंवले हैं एकदम मस्त बनेंगे, बिल्कुल भी कड़वे या फिर खट्टे नहीं लगेंगे, उसमें मिठास आ जाएगी चीनी की। तो ये देखिए पांचवा दिन है और कपड़ों को मैंने हटा लिया है और अब देखते हैं हमारे आंवले। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे आंवले देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं, उसका कलर एज इट इज़ है। और अब इन आंवलों को हमें छान लेना है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है कांच का जग और उसके ऊपर रख दिए इस तरह की छलनी और ये जो सारे आंवले हैं उसे हम इसके अंदर डाल देंगे। तो ये जो चीनी का पानी है वो अलग हो जाएगा और आंवले अलग हो जाएंगे। और ये जो चीनी का पानी है उसे हम फेंकेंगे नहीं, क्योंकि ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है। आंवला के जो भी गुण हैं वो आधे गुण इस चीनी के पानी में आ चुके हैं। तो ये पानी बहुत ही हेल्दी है, तो इसे हम बिल्कुल नहीं फेंकेंगे। इसके अंदर थोड़ा सा पानी या फिर बर्फ़ मिला के थोड़ा सा नमक डाल के आप पियोगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगा। हम जो लेमन जूस पीते हैं, नींबू का रस, उससे भी बढ़िया ही लगेगा। तो इसे आप इस तरह भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब निकाल लेते हैं प्लेट। तो यहाँ पे हमें प्लास्टिक की प्लेट चाहिए, कांच की भी चलेगी। यहाँ पे हमें पूरी प्रोसेस में प्लास्टिक या फिर कांच ही यूज़ करना है और कोई बर्तन हम बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारे आंवलों को मैंने दो प्लेट में अच्छे से बिछा लिया है। तो अब इसे हम फिर से धूप खिलाएंगे। जब तक ये एकदम ड्राई नहीं हो जाते तब तक इसे धूप में रखना है। धूप नहीं है तो जहाँ पे भी अच्छी सी हवा चल रही है वहाँ पे आप उसे रख सकते हो। हवा से भी ये अच्छे से ड्राई हो जाएंगे। तो ये देखिए मैंने उसे रख दिया है धूप में और अब धूप तो दो घंटे ही आएगी तो बाकी के घंटे मैं इसे ऐसे ही बाहर रख दूँगी। तो इसे मैंने इस तरह बाहर रख दिया है और इसके ऊपर एक कपड़ा डाल दिया है ताकि धूल मिट्टी वगैरह इसके ऊपर चिपके नहीं और ये जो हमारे आंवले हैं एकदम फ्रेश रहे, क्लीन रहे। तो ये देखिए, पाँच से छः दिनों में आंवले एकदम सूख गए हैं और एकदम ड्राई हो चुके हैं। तो ये देखिए, एक आंवला मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए इजीली टूट रहा है और एकदम ड्राई हो गया है। टेस्ट में बहुत ही बढ़िया बना है। और अब ले लेंगे एक एयरटाइट कंटेनर। सारे आंवलों को हम इसके अंदर भर देंगे। तो ये देखिए कितने सारे आंवले बने हैं एक किलो आंवले से। मार्केट में अगर आप इतनी सारी कैंडी लेने जाओगे तो बहुत ही महँगी पड़ेगी। तो ये घर पे आप इजीली बना सकते हो। और अब एकदम मार्केट जैसा लुक देने के लिए इसके ऊपर मैंने डाली है दो चम्मच पिसी हुई चीनी और ढक्कन लगा के इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब ढक्कन खोलते ही आप देखोगे कि आप जैसे मार्केट से लेके आए हो वैसी ही कैंडी लगेगी। तो है ना मार्केट जैसी कैंडी। तो इतनी बढ़िया कैंडी अगर घर पे ही बन रही है तो मार्केट से क्यों लाना। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। ओके तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।